Hey everyone, welcome back to my channel and welcome back to my another vlog. तो अभी सुबह के आठ बजे हैं और हम लोग शिमला जा रहे हैं और अंशी का नखरा शुरू हो गया है। इसको किंडर जॉय चाहिए था और पापा इसको पचास रुपये का नोट दे रहे थे, लेकिन ये बोल रहा है कि मेरे को बड़े वाला नोट चाहिए और इसके लिए बड़े वाला नोट जो है दस रुपये का नोट तो होता है, तो पापा ने इसको सारे पैसे पकड़ा दिए और हमारी बस भी आ चुकी थी। फिर मैंने अंशी को जेली ली और हम लोग बस में बैठ गए और अंशी जो है अपनी जेली लेकर बहुत खुश था और ये पूरे सफ़र में सोया ही रहा और फिर हम लोग शिमला पहुंच गए। एक्चुअली मैं पापा का चेकअप करवाने के लिए शिमला आई थी। मैं तीन चार दिन पहले भी शिमला आई थी, लेकिन उस टाइम ना डॉक्टर्स की स्ट्राइक थी और हमारा काम नहीं बना था। तो फिर आज जो है मैं टाइम निकाल के शिमला आई हूँ और जब हम हॉस्पिटल पहुँचे तो इतनी लंबी लाइन लगी हुई थी और मैं सबसे लास्ट में खड़ी थी और अंशी यहाँ भी इतनी शरारतें कर रहा था और ये टाइल्स ऐसी थी कि इसमें बार बार फिसल रहा था। फिर मैंने इसको डांटा और ये रूठ गया कि मेरे को सबके सामने क्यों डांटा।
फिर पापा इसको ना मनाने के लिए बाहर ले गए थे।
फिर फिर हमारा कार्ड बन गया था और हम लोग जो है पुरानी बिल्डिंग में जा रहे थे क्योंकि हमारे डॉक्टर हमें वहीं मिलने थे। मैं फ़र्स्ट टाइम जो है रिपन हॉस्पिटल में आई थी और पापा भी फ़र्स्ट टाइम ही आए थे, तो हमें यहाँ का कुछ ज़्यादा पता नहीं था। हम लोग वहाँ पहुँचे तो देखा इतना सारा रश था। फिर अपना रूम ढूंढा, फिर हमें पहले ही बोल दिया कि आप लोग लंच के बाद आना, तो हमारे पास फिर वेट करने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं था। और यहाँ फिर अंशी के नखरे शुरू हो गए और ये सारा जो एरिया है ये रिपन हॉस्पिटल का ही था और यहाँ का जो व्यू था वो बहुत सुंदर था। और बीच में जो है यहाँ हल्की हल्की बारिश भी शुरू हो गई थी, कभी बारिश हो रही थी, कभी धूप आ रही थी और कभी कभी इतनी तेज़ हवा चल रही थी कि बहुत ठंड लग रही थी। पापा को जो है ऐसे मौसम की आदत नहीं है तो उनको तो बहुत ठंड लग रही थी। हमें तो फिर भी दो तीन साल हो गए यहाँ पे, मुझे फिर भी आदत है, लेकिन फिर भी बीच में मुझे भी ठंड लग रही थी क्योंकि यहाँ बहुत तेज़ हवा चल रही थी और मैंने पतला सा स्वेटर पहना था। और और मैं कंटिन्यू वॉक की जा रही थी कि मुझे ठंड ना लगे, क्योंकि जब मैं बैठ रही थी तभी मुझे ठंड लग रही थी और अंशी बैठने भी नहीं दे रहा था, इधर उधर भागे जा रहा था और बच्चों को ठंड होती भी नहीं है। फिर हमने पापा के टेस्ट वगैरह कराए तो रिपोर्ट्स कल आनी थी, तो फिर हम लोग ने सोचा कि चलो मार्केट चलते हैं। फिर हम मार्केट के लिए निकल गए और अंशी ना बिल्कुल भी नहीं चल रहा था, कभी पापा के पास तो कभी मेरी गोदी में, मतलब बिल्कुल भी नहीं चला। और इसने इतना थका दिया हमें ऊपर तक, क्योंकि मार्केट के लिए काफ़ी चढ़ाई है, तो ये खुद से बिल्कुल भी नहीं चला। बस अब हम बारी बारी से इसको उठाते रहे और बच्चों के साथ यही होता है, बस तब हम कोई शॉपिंग शॉपिंग नहीं कर पाते। फिर हम पहुंच गए थे लोअर बाज़ार और अभी ना जैसे सर्दी जाने वाली है और गर्मियों का मौसम आने वाला है तो काफ़ी चीज़ों में यहाँ ऑफ चला था, जैसे सर्दियों की स्वेटर होगी और काफ़ी सारी चीज़ें, शॉल वगैरह जो है उसमें काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट था। पर मैं पहले ही सोच के गई थी कि मैं ज़्यादा कुछ नहीं लूँगी, क्योंकि जब मैं जाती हूँ, मैं हमेशा जब भी मैं जाती हूँ तो एक्स्ट्रा ही उठा के लेके जाती हूँ। फिर हम लोग गए लंच करने और हमने ऑर्डर किया मिक्स वेज और तंदूरी रोटी। और अंशी जो है यहाँ पे सो गया था, उसने लंच नहीं किया। हमने कोशिश की कि वो उठ जाए, खाना खा ले, पर वो इतनी गहरी नींद में सोया था कि वो उठा ही नहीं।
पहले मैं जब ऐसे घूमने आती थी तो मैं हमेशा चाउमीन, मोमोज़, बर्गर ऐसी चीज़ें ही खाती थी, लेकिन आजकल मैं हेल्दी खाना ही प्रेफर करती हूँ। और ये है शिमला का मॉल रोड और यहाँ भी काफ़ी रश होता है। और हम लोग जा रहे थे झांसी पार्क। झांसी पार्क में ना बच्चों के खेलने के लिए झूले वगैरह है, तो अंशी यहाँ पे बहुत खुश रहता है। ये सोया हुआ था और मैं इसको तब से बोल रही थी कि अंशी हमने झूला झूलना है, और अभी इसने थोड़ी थोड़ी आंखें खोल ली है और देखो ये उठ गया है, लेकिन अभी भी ये सुस्त जैसा था। और जैसे ही मैं इसको बोल रही हूँ कि अंशी देखो झूला है झूला है, और देखो कैसे खुश हो रहा है। और यहाँ का व्यू देखो कितना सुंदर है। बच्चों को ना शॉपिंग से और चीज़ों से कोई लेना देना नहीं होता है, ये इन चीज़ों में खुश रहते हैं, ये इसी में अपनी खुशी ढूंढते हैं। और मैं इसको यहाँ ना इसका मूड ठीक करने की कोशिश कर रही थी कि ये थोड़ा खुश हो जाए, और ये बोला था कि मम्मा नहीं, मैं मत पकड़ो मत पकड़ो, मैं खुद झूलूंगा। और जब भी हम लोग यहाँ आते हैं ना तो ये बहुत खुश रहता है, और जब भी हम शिमला आते हैं तो हम यहाँ पे पक्का आते हैं। मैं इसको हमेशा झूला झूलने के लिए लाती हूँ, और जब भी यहाँ आएगा तो ये मना करता है कि मैं वापस नहीं जाऊँगा। और देखो अभी इतना मस्त हुआ है खेलने में, इसकी नींद सब उड़ गई है। और मैं इसको बोल रही थी कि अंशी चलो अभी वापस जाना था क्योंकि हमारी बस का टाइम हो गया था, लेकिन ये कहाँ मान रहा था। देखो कैसे दौड़ा हुआ है कि मैं नहीं जाऊँगा नहीं जाऊँगा। फिर मैंने इसको बड़ी मुश्किल से मनाया और हम लोग आ गए। और अभी हम लोग जा रहे घर के लिए। हमारी बस भी निकल चुकी थी और यहाँ हल्की हल्की बूंदाबांदी भी शुरू हो गई थी और हम लोग अम्ब्रेला भी नहीं लाए थे। फिर मुझे एक बर्गर पैक करवाना था, मेरी फ्रेंड ने मंगवाया था, तो हम लोगों ने अपने लिए भी पैक करवा लिया। पर यहाँ हमें थोड़ा वेट करना पड़ा क्योंकि वहाँ टाइम लग रहा था। फिर हम लोग निकल पड़े घर के लिए और यहाँ भी देखो कितना रश है। और ये है यहाँ शिमला का ओल्ड बस स्टैंड। और हम लोगों ने फिर अपनी बस ली और अंशी जैसे बस में पहुँचा तो इसने बर्गर खाना शुरू कर दिया क्योंकि इसने दिन को भी कुछ नहीं खाया था। और ये अभी थोड़ा इसका मूड फ्रेश लग रहा था। फिर हम लोग निकल पड़े घर के लिए और अभी देखो हमें घर पहुँचते पहुँचते रात हो गई और बीच में बारिश भी हो रही थी। फिर हम साढ़े आठ नौ बजे तक घर पहुँचे, हमने लोगों ने खाना खाया और फिर हम सो गए। तो फिर मिलते हैं कल के vlog में। बाय।